मैं लंबे समय से राजनिती में काम कर रहा हूँ राश्टिय स्वेंसे उक्संद से और प्रचारक के नाते पार्तिय जंता पार्टी के संगठन महामंत्री के नाते और बिगत लगबग चार वर्से से पार्टी ने मुझे मुख्यमंत्री के रूप में देव भूमी उत्राखंड में सेवा करने का मौका दिया यह मेरा परम सौभाग्य रहा है और मैं कहूं कि मेरे जीवन का यह सुरणी मौसर्ख मेरी पार्टी ने मुझे दिया एक छोटे से गाउं में जहां आज भी साथ-ाथ परिवार रहते हैं उस गाउं में मैंने जन्म लिया एक सेनिक के परिवार में जन्म लिया और पिता जी पूर्व सेनिक थे कभी कलपना भी नहीं की थी कि पार्टी मुझे इतना बड़ा सम्मान देगी सोच भी नहीं सकता लेकिन भारतिय जन्ता पार्टी में ही ये सम्मान था एक छोटे से गाउं के एक छोटे से अती साधारन परिवार के एक पार्टी के कारेकरता को पार्टी ने इतना बड़ा सम्मान दिया और चार साल मुझे सेवा करने का मौका दिया पार्टी ने विचार किया और संयुक्त रूप से सामुईक रूप से ये निर्ने लिया कि मुझे अब किसी और को ये मौका देना चाहिए चार वर्स में आज कितना तारीक आज नो दिन कम रहे गए चार वर्स पुरा होने में तो ये कितना मौका मुझे दिया है मैं परदेश स्वासियों का भी बहुत धन्यबाद करना चाहता हूँ बिसे इसकर जो हमने इस रोजगार के छित्र में महलाओं के उत्थान के लिए उनके ससक्तिकरण के लिए बच्चों की सिक्सा के लिए किसानों के लिए तमाम जो हमने यहाँ पर नए नए कारेक्रम दिये ए चार वर्स का मौका अगर पार्टी मुझे नहीं देती तो इन यह उजणा को हम मैं नहीं ला सकता था महलाओं का पती की संपत्थी की पैत्रिक संपत्थी में खातेदार के रूप में उनकी हिस्सेदारी और एक घसियारी कल्याण योजना मुक्यमंत्री घसियारी कल्याण योजना जो तराखंड जैसे प्रवतिय राज्य के लिए अती संपेदन सील पहल है सरकार की अब जिनको भी कल दाइत्थ तो मिले गए वो उसका निर्वहन करेंगे मेरी उनके लिए बहुत सुबकामनाय है और मैं अभी अभी मानिय राज्यपाल को अपना त्याग पत्र शौप करके आ गया हूँ धन्यवाद देखिए भार्दे जनता पार्टी में कोई भी फैसले होते हैं तो सामुहिक विचार के बाद ही होते हैं अध्याग जी से मत परियाब अध्याग जी को आप फिर मखा देंगे कल पार्टी मुख्याले पर दस बजे पार्टी विधानमंगल दल्की बैठक है सबी विधायक उसमें कल रहे हैं देखे देखे ऐसा है मैंने कहा कि ये सामुहिक निर्ने होता है और इसका बहुत अच्छा जबाब आपको दिली जाना पड़ेगा उसके लिए अब लोगों के सब्सक्राइब लिए बहुत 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 धन्यवाद तो सुन रहे थे आप त्रवेंद्र सिंग रावत को और उन्होंने कहा कि मैं अभी अभी राजभवन से आया हूं